हिमाचल प्रदेश में सत्ता परिवर्तन के बाद मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के नेतृत्व में हिमाचल प्रदेश में ओपीएस तो बहाल हो गई है, लेकिन करोड़ों का पैसा केंद्र सरकार के पास फंसा हुआ है। ऐसे में सरकार ये आश्वासन दे रही है कि केंद्र सरकार से ये पैसा वापस लाया जाएगा, लेकिन कर्मचारियों ने भी अपनी एक रणनीति तैयार कर दी है। इस बाबत आप देख रहे हैं तस्वीरों में मेरे साथ हिमाचल प्रदेश के जो न्यू पेंशन कर्मचारी महासंघ के मुख्य प्रवक्ता हैं वो मौजूद हैं। सर, हम जानना चाहेंगे आपसे कि हिमाचल प्रदेश की जो राज्य सरकार है उन्होंने तो अपनी एक घोषणा कर दी, एक ऐलान कर दिया, लेकिन करोड़ों का लगभग 800 करोड़ रुपए जो है वो केंद्र सरकार के पास भी आपके फंसे हुए हैं। ऐसे में कर्मचारी किस तरीके का रुख अपनाने जा रहे हैं भविष्य में?
देखिए, ये नौ हज़ार करोड़, लगभग नौ हज़ार करोड़ बनता है जो एन कंपनी के पास है। उसके लिए अभी सरकार ने भी ये कहा है, आदरणीय ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने कहा है कि हम कई बार पत्र भी लिख चुके हैं और उसके बाद हम बार बार ये प्रयास करेंगे केंद्र से मिल करके कि ये पैसा वापस राज्य के अंदर आ जाए। लेकिन हमारी तरफ से भी प्रयास ज़रूर रहेगा कि सारे कर्मचारी एक बार फिर से मिल करके ये हम प्रयास करेंगे, केंद्र सरकार से मिलने का भी प्रयास करेंगे, चाहे दिल्ली के अंदर हमें किसी भी तरह का कोई प्रदर्शन भी करना पड़ जाए तो हम करने के लिए भी तैयार रहेंगे और ये पैसा निश्चित तौर पे वापस लौटेगा, क्योंकि कर्मचारियों का ही ये पैसा है। कंपनी भी ये कह चुकी है कि पैसा बल्कि सरकार का नहीं है, कर्मचारियों का पैसा है, कि कर्मचारियों का शेयर अगर 10 परसेंट नहीं कटता तो 14 परसेंट सरकार भी क्यों देती। तो निश्चित तौर पे पैसा कर्मचारियों को हम कर्मचारी को ही देंगे, ये कहना है एन कंपनी का। तो हमारा भी ये मानना है कि हम इस पैसे को वापस लौटाने का ज़रूर प्रयास करेंगे और सरकार से भी बात करेंगे, दिल्ली में भी अगर हम जाना पड़े वहाँ जाने के लिए भी तैयार रहेंगे। और नेशनल मूवमेंट हमारा जो है एन उसके माध्यम से भी हम ये कोशिश करेंगे कि पुरानी पेंशन बहाली अन्य राज्यों में भी हो और जो ये पैसा वहाँ पर फंसा है उन राज्यों को ये पैसा मिल जाना चाहिए, जिसमें हिमाचल प्रदेश पहला राज्य होगा इस पैसे को वापस लाने के लिए।